हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए ten thousand year of grass refine के लेटेस्ट एपिसोड को लेकर आ गया हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह एपिसोड पसंद आएगा, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आप लोगों का बिना कोई टाइम जाए के चलते हैं इस एपिसोड की तरफ। इस एपिसोड की भी शुरुआत बिल्कुल उसी सीन से होती है जहाँ पर हम लोगों का लास्ट एपिसोड खत्म हुआ था। ये आदमी सुयान को बोलता है, मैं अपने वाइन्स को बिल्कुल भी इस वर्ल्ड में महसूस नहीं कर पा रहा हूँ, तुमने आखिरकार ये सब कैसे किया? ये आदमी ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी मुयान नीचे आ जाता है। इस चीज को देखकर नियर बोलती है, क्या ये आदमी यहाँ पर ट्री बनने वाला है? नियर की ये बोलने के साथ ही हम लोगों को इस आदमी को दिखाया जाता है जो कि धीरे धीरे एक प्लांट में बदल रहा होता है और वो बोलता है, मैं यहाँ पर नहीं मर सकता हूँ, नहीं तो इसकी वजह से वो भी मर जाएगा, मुझे किसी भी तरह करके यहाँ से जाना होगा। लेकिन वो इस जगह से जा नहीं पा रहा होता है। ये आदमी ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी एक एल्डर इस आदमी को बोलता है, क्या तुम्हारा तियानदाओ के साथ कुछ संबंध है? क्योंकि हम लोगों को जहाँ तक पता है तुम यहाँ पर झूठ बोल रहे हो। जिस पर ये आदमी बोलता है, तुम लोग यहाँ पर किस चीज के बारे में बात कर रहे हो, मुझे इस चीज के बारे में कुछ भी पता नहीं है। और वो बोलकर बहुत ही ज्यादा तड़पने लगता है। इस चीज को देखकर नियर उसके पास जाती है और वो बोलती है, यह बहुत ही ज्यादा अफसोस की बात है कि इस आदमी को गोल्डवाना न्यू सीडम को यह नियंत्रित कर सकता था, लेकिन इसकी अभी मृत्यु हो गई है। और नियर ये सब यहाँ पर सुयान को बोल रही होती है। तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जिसके इस बॉल में कुछ हलचल होने लगती है। तभी इस बॉल में यहाँ पर एक ब्लास्ट होता है, जिसकी वजह से एक एल्डर बोलता है, इस ब्लास्ट की वजह से मेरी स्पिरिट को यहाँ पर नुकसान पहुंचा है, लेकिन मुझे लगता है कि मैं इस पावर का सामना पहले भी कर चुका हूँ। ये एल्डर यहाँ पर ये सब सोच ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि इस बॉल को इस आदमी के माइंड में भेज देता है, जिसकी वजह से यह आदमी यहाँ पर बिल्कुल नॉर्मल होने लगता है। और हम लोगों को जंगल के बीच में इस पत्थर को दिखाया जाता है जिसमें बहुत सारे क्रैक आने लगते हैं, जिसकी वजह से ये पत्थर यहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है और वो एक स्पिरिचुअल बॉल में बदल जाता है और वो फ्लाई कर कहीं पर जाने लगता है। लेकिन तभी ये सीन कट होता है, हम लोगों को इस लड़के को दिखाया जाता है जो कि धीरे धीरे कर कर होश में आने लगता है। और ये लड़का जैसे ही होश में आता है उसे विश्वास नहीं होता है कि वो अभी भी जिंदा है। लेकिन तभी डीमन किंग उसके सामने आ जाता है और वो इस लड़के को बताने लगता है, तुम्हारी जान यहाँ पर सुयान ने बचाई है, तुम उसके सामने जाकर इस चीज के लिए उसका शुक्रिया अदा करो। जिस पर यह लड़का अपने मन में सोचता है, यह आदमी सच में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, उसने न केवल फाइट में मुझे हराया है बल्कि मुझे दोबारा से जिंदा भी कर दिया है, आखिरकार ये आदमी कौन है। इसके बाद वो सुयान को बोलता है, तुमने ये सब कुछ कैसे किया? जिस पर सुयान बोलता है, तुम यहाँ पर उस पत्थर के एक स्पिरिट के हिस्से को चाहते हो, लेकिन मैं तुम्हारी जानकारी के लिए बता देता हूँ कि यह एक स्पिरिट नहीं है और मैं यहाँ पर जो कुछ भी बोल रहा हूँ ये सब बातें बिल्कुल सच हैं, क्योंकि तुम्हें इन चीजों के बारे में पहले से ही पता है। इस बात को सुनने के बाद यह लड़का बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है और वो सुयान को बोलता है, तुम्हें इन सब चीजों के बारे में भी कैसे पता है? और मुझे लगता है कि सुयान तुमने उस बॉल को ही मेरी बॉडी के अंदर डाल दिया, जिसकी वजह से मुझे जितनी भी ज्यादा इंजरी हुई थी वो सब हील हो गए हैं, लेकिन तुम ये कैसे कर सकते हो क्योंकि तुम्हारे पास तो हेवन की भी पावर नहीं है और आखिरकार तुम हो कौन? ये लड़का सुयान को यह सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी यह एल्डर इस लड़के को बोलता है, अभी तुम्हारे बोलने की बारी नहीं आई है और तुम मुझे बताओ कि तुमने इतने सारे वाइन्स को कंट्रोल करना कहाँ से सीखा? जिस पर ये लड़का बोलता है इस चीज को सीखा नहीं जा सकता है, यह खुद से हो जाता है। इस बात को सुनने के बाद ये व्हाइट हेयर वाला एल्डर भी आगे की ओर आते हुए बोलता है तुम यहाँ पर हम लोगों को बेवकूफ बना के की कोशिश मत करो, नहीं तो सुयान यहाँ पर तुम्हें मार डालेगा। इस बात को ये एल्डर भी सुन रहा होता है। इन दोनों के बीच में यहाँ पर तू तू मैं मैं होने लगती है, लेकिन तभी यहाँ पर बहुत सारे फ्लावर गिरने लगते हैं। इस चीज को देखकर नियर बोलती है ये सब कुछ कितना ज्यादा सुंदर है, लेकिन तभी सुयान को एहसास हो जाता है कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, क्योंकि जंगल में अचानक से फ्लावर की बारिश कोई मामूली बात नहीं है। तभी हम लोगों को इस पत्थर को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही तेजी के साथ में इन लोगों की तरफ ही आ रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि बस अपने मेंटल पावर से ही इस पत्थर को यहाँ पर रोक लेता है, जिसकी वजह से यहाँ पर चारों तरफ इसकी एनर्जी फैल जाती है। इस चीज को देखकर ये लड़का बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है, लेकिन यह सीन तभी कट होता है और हम लोगों को एक दूसरे जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक आदमी ब्लड में नहा रहा होता है और वो बोलता है कल को मुझे तुम्हारा खिलौना मिल गया था, जिस पर ये लड़की बोलती है अगर आप मेरे खिलौने को बजाना नहीं जानते हैं तो इसकी वजह से वह टूट जाएगा। जिस पर यह आदमी बोलता है तुम्हें घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं इस बार तुम्हें भी इस खिलौने से खेलने दूंगा। जिस पर ये लड़की बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और वो यहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम लोगों को इस आदमी को दिखाया जाता है जो कि अपने कुछ आदमी लोगों को बोल रहा होता है उस चीज को तुम लोग वापस ले आओ और अगर तुम लोगों ने उस चीज को अपने साथ में नहीं लाया तो इसकी वजह से मैं तुम लोगों को मार डालूंगा। इस पर ये लोग बोलते हैं जी सर, और वो लोग ये बोलकर यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद ये आदमी बहुत ही ज्यादा हंसने लगता है, लेकिन यह सीन यहीं पर कट होता है। हम लोगों को दोबारा से फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सुयान इस पत्थर को अभी भी अपनी मेंटल पावर की मदद से रोके हुए था। इस चीज को देखने के बाद यह लड़का बोलता है सुयान अगर तुम पागल नहीं हो तो तुम इस चीज को छोड़ दो, नहीं तो इस चीज के बारे में डीमन लोगों को पता चल जाएगा, इसलिए तुम मुझे यहाँ पर इस पत्थर को कंट्रोल करने दो। और यह बोलकर अपने वाइन से इस पत्थर को यहाँ पर कंट्रोल करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन यह पत्थर एक ही झटके में इसके जितने भी वाइन्स होते हैं इन सभी को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसकी वजह से यह लड़का भी थोड़ा सा दूर चला जाता है। इस चीज को देखने के बाद यह लड़का बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि अपनी पावर की मदद से इस पत्थर का साइज यहाँ पर छोटा सा कर देता है, जिसकी वजह से डीमन किंग इस पत्थर को पकड़ने की कोशिश करने लगता है। लेकिन तभी हम लोगों को नियर को दिखाया जाता है जो कि इस पत्थर को देखकर बोलती है सच में ये पत्थर बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है और मुझे लगता है कि सुयान को यह पत्थर पसंद आ गया है। इस बात को सुनने के बाद डीमन किंग बोलता है इतने ज्यादा बदसूरत पत्थर को भी कोई पसंद कर सकता है। इस बात को सुयान भी सुन रहा होता है और वो बोलता है यह पत्थर बुरा नहीं है। इस पर डीमन किंग का रिएक्शन यहाँ पर देखने लायक था, लेकिन तभी हम लोगों को इस पत्थर को दिखाया जाता है जो कि इस लड़के के पास चला जाता है और वो बोलता है मैं सुयान को अपना मास्टर स्वीकार करना चाहता हूँ। इस बात को सुनने के बाद यह लड़का बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है और ये लड़का इस पत्थर को समझाने लगता है कि क्या तुम्हें पता नहीं है कि तुम अपनी पूरी जिंदगी में एक ही बार अपने मास्टर को चुन पाओगे, तो तुम प्लीज इस चीज के बारे में एक बार जरूर से सोचो। और ये लड़का ये बोलने के बाद बहुत ही ज्यादा परेशान होने लगता है जो कि आप लोग देख ही सकते हो। लेकिन तभी हम लोगों को इस पत्थर को दिखाया जाता है जो कि इसकी बात से यहाँ पर कन्वर्स नहीं होता है। इस चीज को देखकर यह लड़का बोलता है तुम्हें जाना है तो जाओ, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा। इस बात को सुनने के बाद यह पत्थर अपने ग्रेविटी से इस लड़के के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से इसे प्रॉब्लम हो रही होती है। इस चीज को दूर से डीमन किंग भी देख रहा होता है और वो इस लड़के को बोलता है तुम्हें यहाँ पर सुयान को अपना मास्टर स्वीकार करना ही होगा, क्योंकि हर किसी को यह मौका नहीं मिलता है। डीमन किंग ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी सुयान बोलता है एक आत्मा और दो शरीर, यह सच में बहुत ही ज्यादा आश्चर्य की बात है। इसे जिस किसी ने भी बनाया होगा वह बहुत ही ज्यादा अच्छा इंसान होगा। सुयान ये सब सोच ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को इस लड़के को दिखाया जाता है जो कि अब इस ग्रेविटी प्रेशर से आजाद हो गया होता है और वो बोलता है मैं बस एक क्लोन हूँ तियान दाऊ का, और मैं तभी बाहर निकलता था जब वो लोग मुझे इजाजत देते थे। ये लड़का ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जिससे एहसास हो जाता है कि इन लोगों के ऊपर कोई हमला करने वाला है, इसलिए वह बोलता है तुम लोग यहाँ पर बाहर आ सकते हो, नहीं तो मैंने तुम लोगों को ढूंढा तो मैं तुम लोगों को जान से मार डालूंगा। इस बात को सुनने के बाद फॉरेस्ट में एक रेड कलर की एनर्जी फैल जाती है और इसके अंदर से हम लोगों को उन्हीं गार्ड लोगों को दिखाया जाता है जिसे इस डीमन ने भेजा था। इन लोगों को यहाँ पर ये लड़का भी देख रहा होता है और वो बोलता है इन लोगों ने हम लोगों को ढूंढ लिया है, अब हम लोगों को अपनी जान बचानी होगी। लेकिन तभी हम लोगों को इस एल्डर को दिखाया जाता है जो कि आगे की ओर आते हुए बोलता है इन लोगों को मारना तो बच्चों का खेल है, और वो ये बोलकर अपनी ठंडा से इन लोगों के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन इससे इन लोगों का कुछ भी नहीं बिगड़ता है। इस चीज को देखकर ये एल्डर बोलता है सच में इन लोगों के साथ फाइट करने में मजा आएगा। लेकिन तभी हम लोगों को इन पपेट्स को दिखाया जाता है जो कि इन लोगों के ऊपर हमला कर देता है। इस चीज को देखने के बाद ये दोनों एल्डर अपने सूट बूट में आ जाते हैं और इन पपेट्स के साथ में यहाँ पर फाइट करने लगते हैं, जहाँ पर ये व्हाइट हेयर वाला एल्डर बहुत ही आसानी के साथ में इन लोगों को मार रहा होता है और ये दूसरा एल्डर अपने ठंडा से इन लोगों के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से ये लोग दूर जाकर गिरते हैं। इस चीज को देखने के बाद यहाँ पर जितने भी लोग होते हैं उन सभी लोगों को लगता है कि ये पपेट लोग यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो गए हैं, लेकिन तभी हम लोगों को इन पपेट्स लोगों को दिखाया जाता है जहाँ पर वो लोग दोबारा से उठकर खड़े हो जाते हैं। इस चीज को देखकर मिस यून बोलती है आखिरकार ये लोग मर क्यों नहीं रहे हैं, जिस पर ये लड़का बोलता है वो लोग आगे से ही मरे हुए हैं, इसकी वजह से वो लोग कभी भी नहीं मर सकते हैं। इसके बाद हम लोगों को इन पपेट्स लोगों को दिखाया जाता है जहाँ पर वो लोग अपनी इंजरी को दोबारा से हील कर लेते हैं और वो लोग इन एल्डर लोगों के ऊपर हमला करने के लिए जाने लगते हैं। लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि बोलता है अगर तुम लोग मर नहीं सकते हो तो तुम लोग यहाँ से गायब हो जाओ, और वो ये बोलकर अपनी एनर्जी को चारों तरफ फैला देता है, जिसकी वजह से उसके आसपास में जितनी भी चीजें होती है वो सभी ब्लैक एंड व्हाइट हो जाती है और सभी लोग अपनी जगह पर रुक जाते हैं। इसके बाद सुयान यहाँ पर अपना एक छोटा सा हमला करता है, जिसकी वजह से ये पपेट्स यहीं पर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जो कि आप लोग देख ही सकते हो। इस चीज को देखने के बाद ये दोनों एल्डर भी दोबारा से नॉर्मल फॉर्म में आ जाते हैं और मिस यून यहाँ पर सुयान को बोलती है ये सब आखिरकार थे कौन है, क्योंकि मैंने आज तक इन लोगों को कभी भी नहीं देखा है। इस पर सुयान इस लड़के को बोलता है तुम इस चीज के बारे में बताओ, जिस पर ये लड़का बोलता है ये पपेट लोग जेड डाओ क्लैन के द्वारा हम लोगों के ऊपर हमला करने के लिए भेजे गए थे और वो लोग जहाँ से आए थे वो जो सच में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इस लड़के के यह बोलने के साथ ही हम लोगों का ये एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को Video पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Video को like. Thank you for watching.